नमस्ते भारत, मैं हूँ Bhumika Mehta, अपने देश की बेटी और अपने भाई की बहन, सुशांत सिंह राजपूत की बहन। अरे कोई ऐसा टॉपिक आए जिसमें कोई बहुत भचड़ भचड़ करता हो देश की आज़ादी के ऊपर, देश के रहन सहन, धर्म, जात और you know प्रतिष्ठा, उसूल, you know these kind of words and सबसे इंटरेस्टिंग थाली में छेद करने वाली बातों को दर्शाने वाली वो औरत, उसके ऊपर कोई टॉपिक आए और मैं छोड़ दूँ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो मुझे थोड़ा सा रिएक्शन वीडियो आता नहीं है वैसे, बट अपने रिएक्शन मैं अपने तरफ से ही देती हूँ। तो इस मैडम का नाम है Jaya Bachan, नाम तो सुना ही होगा ना, वही थाली में छेद वाली। हाँ जी, वही वही, सही समझा। अब ये थाली में छेद करते करते प्रतिष्ठा और धर्म और उसूल की बातें करते करते ये बेचारी नवेली नव्या के शो में जाकर पहुँच गई। अब नवेली नव्या कौन है वो तो आपको पता है ना, श्री अमिताभ बच्चन की पोती। इस नवेली नव्या का एक पॉडकास्ट है जिसका नाम है what the hell Navya. Exactly what the hell Navya. आज uh, मैं आपसे ये बताना चाहती हूँ कि uh, इस मैडम ने अपनी नानी माँ को भी बुलाया, अपनी मम्मी को भी बुलाया शो पे, और बहुत वायरल हुआ है ये शो का, ये जो ये जो एपिसोड है वो बहुत ज्यादा वायरल हो चुका है, इतना ज्यादा कि हम लोग अब इनकी पछाड़ने पर आ गए हैं। क्यों बताती हूँ। इस महिला Jaya Bachan नामक इस महिला ने जो बातें करी है ना इस पॉडकास्ट शो में, वो बहुत ही ज्यादा शर्मनाक है। और मैं कहूंगी ऐसी बातें सुनकर हमारी नई पीढ़ी बहुत गलत दिशा में जाने वाली है, और इस वजह से ये महिला को सबक सिखाना बहुत जरूरी है। और सबक हमारी जबान से हम समझाएंगे, मीडिया, सोशल मीडिया से समझाएंगे और उन्हें इतना वायरल करेंगे जिसमें उसकी पॉजिटिव वाइब्स खत्म हो जाएगी और नेगेटिव वाइब्स का पूरा आलोचना एकदम अच्छे से होगा, और उसकी जो धज्जियां निकलेगी उससे उसे ये समझ आ जाएगा कि वो कितनी बकवास करके आ चुकी है। ये महिला Jaya Bachan नामक, इसने अपनी पोती what the hell Navya के शो में, पॉडकास्ट शो में बकवासें करी हैं और कहा है कि लव जो रिलेशन होता है वो फिजिकल रिलेशन के बगैर नहीं हो सकता। सुनिएगा गौर से क्या क्या बातें कही हैं। मैं अपने स्पष्ट आ, मैं आ, मैं कह सकती हूँ, मैं अपने तरीके से आपको समझा रही हूँ सो that easily आप समझो कि उसने क्या कहा है। मैं पूरी तरह से उसकी ट्वीट को पढ़ने नहीं जाने वाली।
बहुत ही प्रतिष्ठित न्यूज़ चैनल है ए एन आई जिसने ट्वीट करके ये जो सूचना है हमें दी है और देश तक पहुँचाया है कि जो महिला फालतू बातें करती थी ना, किसी की थाली की बातें, थाली में छेद करने की बातें, उसके अक्ल पे कितनी बड़ी छेद है वो मैं आपको अपने स्टाइल में समझाऊँगी। बताइएगा ज़रूर आपको कैसा लगेगा, कैसा लगा। इस महिला ने कहा है जो लव होता है, जो प्यार होता है, मोहब्बत, इश्क, ये ना विदाउट फ़िज़िकल रिलेशनशिप नहीं रह सकता। अच्छा इनका कहना है कि वो डिस्टेंस लव हो या पास का लव हो, अरेंज हो, लव हो, फलाना ढिमका हो, वो फ़िज़िकल फ़िज़िकल यानी कि सेक्स करे बगैर कहीं नहीं पहुँच सकता। अगर लव रिलेशन में सेक्स ना हो, फ़िज़िकल अट्रैक्शन ना हो, इंटीमेशन ना हो, इंटरकोर्स ना हो, मैं बहुत ही ज़्यादा बोल्ड वर्ड्स यूज़ कर रही हूँ क्योंकि यही Jaya Bachan ने अपने शब्दों में कहा है। मैं आपको इजीली बता रही हूँ, ये बोल्ड शब्दों को उच्चारण करने के लिए भी मैं माफ़ी चाहती हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों को लग सकता है यार इतना कैसे बोल रही है, तो मैं बोल सकती हूँ क्योंकि जहाँ पर ये इतनी बड़ी पर्सनालिटी होकर इतनी बकवास कर सकती है नेशनल टीवी पे, इसे बहुत अच्छे से पता है, इसके इंटरव्यूज आएँगे, इसकी झलक दिखाई जाएगी, ये वीडियोस, ये एपिसोड वायरल होगा तो भी इसे इतनी हिम्मत है। हमारे भारत को बर्बाद करने में ऐसी सोच पड़ी है। प्यार एक ऐसी चीज है, ऐसी ताकत है जिसके जिसके अनुसार दुनिया में खुशियाँ फैल सकती है, खुशियाँ लाई जा सकती है। मोहब्बत, इश्क जिसने किया है वही जानता है, जो उस समुंदर के पार उतरा है, जो समुंदर की गहराइयों को झांकने नीचे उतरा है वही समझ सकता है। इसमें ये अश्लीलता बोलने की मुझे नहीं लगता है कोई जरूरत है। ये मैं बिल्कुल ही नहीं मानती कि फिजिकल अट्रैक्शन या फिजिकल रिलेशनशिप अगर ना हो लड़का और लड़की में तो वो प्यार का रिलेशन टिकता नहीं है। और इन मैडम ने ये भी कहा है नव्या नवेली को, यानी कि अपनी पोती को ये सलाह दी है कि it is not wrong, it is not wrong if you have you know a relationship where you go for physical relationship, like physical होना यानी सेक्स करना एक मर्द के साथ और एक मर्द का औरत के साथ या जो भी। आजकल तो बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी हो गई है एलजीबीटी की, और मैं उसमें राजी भी हूँ, मुझे उसमें कोई दिक्कत नहीं लगती है क्योंकि भगवान ने उनको वैसा बनाया है और उनका भी हक है उनके तरीके से जीने का। मैं पूरी तरह से उस चीज़ पर आ, मानती हूँ। लेकिन उस एलजीबीटी में भी और नॉर्मल इंसानों में भी ये सूझबूझ कहीं भी नहीं है कि सेक्स के बगैर रिलेशनशिप नहीं टिकता। अगर प्यार सच्चा हो, मोहब्बत सच्ची हो, एक तरफा भी हो तो भी टिकती है। इसके अनुसार, इस मैडम के अनुसार इन्होंने अपनी पोती को और सारी दुनिया को यह सजेशन दिया है कि अगर आप किसी के साथ फ़िज़िकल होते हो, शादी के पहले हो या शादी के बाद हो, शादी करने से पहले अगर आप फ़िज़िकल रिलेशनशिप किसी के साथ करते हो, it is not wrong. आप अपने आप को टाइम दे रहे हो, आप हैबिट कर रहे हो कि उस इंसान के साथ आप कैसे जियोगे, आपको शादी के बाद आपको आसानी रहेगी। एक तरफ़ से बहुत घिनौना चीज़ वो बोल रही है। इनफैक्ट उसने ये कह दिया कि शादी से पहले अगर कोई महिला प्रेग्नेंट हो जाती है तो भी उसे कुछ नहीं फ़र्क पड़ना चाहिए। It is not wrong. I am sorry to say this, it is wrong. हम भारत में रहते हैं, हम बहुत फ्री है, बहुत फ्रीडम की ज़िंदगी जीते हैं। उसका मतलब ये नहीं है कि फ्रीडम का हम बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाए, ऐसा कुछ करे जो हम अपने you know हम अपनी गर्दन को यूँ ऊँचा ना करने के बावजूद हम हम नीचे करके सर सर को झुका कर चलना पड़े। हम ऐसा काम नहीं करेंगे। गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, जब तक वो रिलेशन को मैं खुद मानती हूँ कि सोशली हम लोग उसको वेडिंग का नाम नहीं दे देते, तब तक एक औरत को प्रेग्नेंट नहीं होना चाहिए। शायद लोगों को ये बात मेरी बहुत बुरी लगेगी, बट इसमें एक चीज है, जिनके साथ रेप होता है, बलात्कार होता है, अगर वो प्रेग्नेंट होती है और उसके बावजूद उसकी इच्छा होती है उस बच्चे को जन्म देने की, मैं उसके साथ हूं, मैं उसके साथ हूं। लेकिन एक ऐसी सोच बूझ ये जो Jaya Bachan दे रही है अपनी पोती को कि बेटा शादी से पहले अगर तू प्रेग्नेंट हो जाती है मुझे कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि इतना ओझापन, इतनी गंदगी भर रही है अपनी पोती के दिमाग में कि तू बच्चल नहीं कर, तू रास्ते में जा, तू अपने बॉयफ्रेंड बना और तू उसके साथ रिलेशनशिप में जा, अगर तू प्रेग्नेंट हो गई तो तुझे डरने की जरूरत नहीं है, we will we will not say anything to you, but will you not get her aborted? Abortion कराओगे आप उसका, क्यों? तब आपकी प्राण प्रतिष्ठा पे आ जाएगा। बोलना बहुत आसान है, करना बहुत मुश्किल है। गंदी सोच, गंदी अक्ल मत दीजिए किसी को, अपनी पोती को भी नहीं और दुनिया की किसी भी लड़की औरत को भी मत दीजिए।
आपकी बातों से बहुत जन you know influence होते हैं कि अरे भाई इन्होंने बोल दिया, बच्चन फैमिली की जया बच्चन ने बोल दिया, अमिताभ बच्चन की वाइफ ने बोल दिया, बट क्या अमिताभ बच्चन की वाइफ खुद ये चीज मंजूर कर सकती है? अगर आपकी बेटी श्वेता शादी से पहले प्रेग्नेंट होती तो क्या करती आप? Will you accept her? No. What about your generation? Navya Naveli को आपने ये सजेशन दिया, अगर कल परसों वो ऐसे प्रेग्नेंट हो जाती है, will you allow her to do it? Will you accept her pregnancy? No, you will not. ये सारी बातें हम लोग रिएक्शन इसीलिए दे रहे हैं ताकि हम बता सके ये जो बेफिजूली की बातें करते हैं ना ये बड़े बड़े लोग, सेलिब्रिटीज, इनकी हर बातों को आग बंद करके ना माने। ये हमारे देश को खराब करने के लिए पूरे तरह से रेडी है। ये बहुत नॉलेज देती है मीडिया को। You should not click photos without any permission. Are you stupid? Are you not having that much sense? अंग्रेजी तो बहुत फाड़ते हो आप लोग। Please don't do this, a baby can be affected. तो क्या उस बेबी को अफेक्ट नहीं होगा अगर वो बिन बाप के, अगर आपकी सलाह से बच्चलनी कोई करे और उसके बाद बच्चा आए तो उससे बहुत गंदा लगता है, नाजायज कहा जाता है और उस बच्चे का कोई दोष नहीं होता। सो, आपकी ये गंदी सोच प्लीज बांटे ना। आप गंदी हो, गंदी सोच रखती हो। आप खुद इस देश में रहकर इस देश के लोगों को बुरा करते हो। इसको कहते हैं जिस थाली में खाया उसमें छेद करना। मैडम, आप हमारी इंडिया की थाली में खाकर हमारी इंडिया की थाली में छेद कर रही हो। आप गलत सोच दे रही हो। आप अपनी मॉडर्नाइजेशन अपने पास रखिए। आप अपनी मॉडर्नाइजेशन खुद अपने परिवार में नहीं चला पाओगे तो दूसरे बच्चों का, दूसरे बच्चों को ऐसी सूझबूझ उनके पेरेंट्स को नीचा गिराने के लिए मत दीजिए। And India, I want to request you all, हो सके तो मेरी इस वीडियो को शेयर करें और समझिए कि हम ये रिएक्शन ना मजाक करने के लिए नहीं दे रहे हैं। मुझे नहीं आता वो रिएक्शन में गालियां देकर बात करना। मैं बहुत ही, मैं बहुत स्टिक टू my words हूं और मैं स्टिक टू द पॉइंट्स हूं। एंड मुझे जो बोलना था मैंने अपने स्टाइल में अपने तरीके से बोल दिया। मर्द और औरत को यहां पर तुलना नहीं करना चाहती हूं, वो दोनों एक बराबर है, शोल्डर टू शोल्डर वॉक करते हैं। लेकिन ऐसी सूझबूझ देना गलत है।
एक बच्चा जब पैदा हो जाता है ना, तब उस बच्चे को पूछा जाता है, तुम्हारे बाप का नाम क्या है? तुम कहाँ से बिलोंग करते हो? तब उस बच्चे पर जो बीतती है ना, वो इन जैसे ढकोसलों से कुछ नहीं होना है। बहुत आसान है बोल देना, लव विदाउट सेक्स कुछ नहीं होता, टिकता नहीं है। अगर असल प्यार हो, मोहब्बत हो ना, तो लव सारी ज़िंदगी टिकता है। ठीक है? पहले सूझबूझ अपनी जागृत करिए, उसके बाद इतनी डायलॉग बाजी करिए। This is not a real life, it's a real life. So please get into the you know the real world and forget about your stardom.